आखिर hina Khan को कैसे हो गया स्टेज थ्री का ब्रेस्ट कैंसर? आखिर इतना हेल्दी lifestyle फॉलो करने के बावजूद कैसे इस जानलेवा बीमारी की चपेट में आ गई Hina Khan? Hello and welcome to our channel दोस्तों। तो भाई दोस्तों, जब से ये बात सोशल मीडिया पर सामने आई है कि hina Khan को ब्रेस्ट कैंसर हुआ है स्टेज थ्री का, तब से हर तरफ हंगामा बरपने लगा है। हर कोई इस बात पर चर्चा कर रहा है, आम हो या खास लोग, हर कोई इस बात पर अब डिस्कशन बैठाने लगा है कि आखिर hina Khan को कैसे हो गई इतनी भयंकर जानलेवा बीमारी। तो चलिए दोस्तों, इस रिपोर्ट में हम भी जानने की कोशिश करेंगे hina Khan को हुई इस बीमारी की वजह के बारे में। लेकिन पहले आपको बता देते हैं कि hina Khan ने कैसे अपने इस ब्रेस्ट कैंसर की बात को अपने फैंस के साथ शेयर किया। दरअसल अपने सोशल मीडिया पर hina Khan ने एक पोस्ट लिखा और इस पोस्ट में उन्होंने अपने फैंस को ये बताया कि उन्हें स्टेज थ्री का ब्रेस्ट कैंसर हो गया है और वो डॉक्टरों की निगरानी में है, उनका इलाज चल रहा है। साथ ही उन्होंने अपने फैंस से ये अपील भी की कि वो उनके लिए दुआएं मांगे और उनकी सेहत दुरुस्त करने की भगवान से प्रार्थना करें। वेल दोस्तों, hina Khan ने जैसे ही ये पोस्ट अपने सोशल मीडिया पर किया, तब से ये पोस्ट जो है काफ़ी वायरल हो गया तेज़ी से। हर तरफ इस बात की चर्चा होने लगी कि आखिर hina Khan कैसे स्टेज थ्री के ब्रेस्ट कैंसर की चपेट में आ गई, जबकि सभी लोग जानते हैं कि hina Khan एक काफ़ी अच्छा हेल्दी lifestyle फॉलो करती हैं। वो अपनी फिटनेस को लेकर भी काफ़ी पर्टिकुलर हैं और उनके सोशल मीडिया पर कई सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे जिसमें वो अपनी हेल्दी डाइट जो है फैंस के साथ शेयर करती हैं, कभी योगा वीडियोस पोस्ट करती हैं तो कभी अपने जिम के वीडियोस पोस्ट करती हैं, आ, कभी वॉक करते हुए hina Khan नजर आ जाती हैं। कुल मिलाकर hina Khan को देखने से कभी भी फैंस को ये नहीं लग रहा था कि वो इतनी भयंकर बीमारी की चपेट में आ जाएंगी। और अब इसीलिए फैंस को हो रही है हैरानी और परेशानी कि आखिर hina Khan जैसी महिला, जैसी एक्ट्रेस इतनी बड़ी भयंकर जानलेवा बीमारी की चपेट में कैसे आ गई। तो चलिए दोस्तों, इस रिपोर्ट में हम भी जानने की कोशिश करते हैं उस वजह का कि आखिर hina Khan को कैसे इतनी भयंकर जानलेवा बीमारी हो गई, कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी हो गई। वेल दोस्तों, वाजिब वजह तो किसी के पास नहीं है, यानी कि hina Khan को क्यों हुआ ब्रेस्ट कैंसर, इस वजह का तो किसी के पास कोई खास जवाब नहीं है। लेकिन दोस्तों, काफी सारे फैंस ऐसे हैं जो इस बात को मान रहे हैं कि hina Khan ने अपनी सेहत को जरूर इग्नोर किया होगा और इसी वजह से वो इस भयंकर बीमारी की चपेट में इस कदर आ गई कि उन्हें स्टेज थ्री का ब्रेस्ट कैंसर हो गया। दरअसल दोस्तों, hina Khan को जो लोग फॉलो करते हैं वो ये बात अच्छे तरह जानते हैं कि hina Khan पिछले काफी टाइम से अपने काम को लेकर काफी पर्टिकुलर हो गई हैं और वो इधर उधर के गॉसिप्स में कभी नजर नहीं आती। वो अपनी फिल्मों पर, अपने करियर पर काफी अच्छे से फोकस कर रही हैं। यहाँ तक कि उन्होंने अपनी शादी भी कई बार पोस्टपोन कर दी और वो काम को लेकर काफी पर्टिकुलर हैं। आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर या तो वो कभी अपने म्यूजिक वीडियो को लेकर कोई पोस्ट लिख देती हैं, कभी अपनी फिल्म को लेकर बात करती हैं, कभी वो किसी ब्यूटी प्रोडक्ट के एंडोर्समेंट करती हुई नजर आ जाती हैं। लेकिन hina khan अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर अब उतना बात नहीं कर रही सोशल मीडिया पर और सिर्फ काम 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 को लेकर ही बात कर रही हैं। तो ऐसे में फैंस को, काफ़ी सारे फैंस को ये लग रहा है कि hina khan ने अपने काम की वजह से, अपने वर्कहोलिक नेचर की वजह से अपनी सेहत को कर दिया इग्नोर और इसी वजह से वो ब्रेस्ट कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी की चपेट में आ गई। दरअसल दोस्तों, फैंस को वो वाकया याद है रमज़ान का, क्योंकि रमज़ान में hina khan की तबीयत एक बार ख़राब हुई थी और इस बात का जिक्र उन्होंने फैंस के साथ भी किया था शेयर। उन्होंने बताया था कि उनके पेट में कुछ गड़बड़ हो गई है, वो कुछ भी खा रही हैं और उन्हें डाइजेस्ट नहीं हो रहा और उनकी तबीयत रमज़ान के महीने में काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी और उससे पहले भी वो ख़राब थी, लेकिन रमज़ान के महीने में क्योंकि उन्हें एक तरीके से रोज़ा रखना था तो इसी दौरान उनकी तबीयत काफ़ी बिगड़ गई थी और उस समय भी उनके फैंस काफ़ी परेशान हो गए थे उनकी बीमारी को लेकर। और अब फैंस को ये अंदाज़ा मिल रहा है कि उस दौरान से ही hina khan की जो बीमारी है वो पनपती आ रही है और बढ़ती चली आई और इसीलिए hina khan को स्टेज थ्री का ब्रेस्ट कैंसर हो गया। दरअसल दोस्तों, hina khan वैसे तो लाइफस्टाइल काफ़ी हेल्दी फॉलो करती हैं, हेल्दी डाइट लेती हैं, अपने खान पान का पूरा ख्याल रखती हैं, अपनी फिटनेस पर भी ध्यान देती हैं, लेकिन दोस्तों कहते हैं कि काम के चक्कर में कभी-कभी इंसान जो है अपने हेल्थ को ध्यान नहीं दे पाता और डॉक्टर्स तो ये कहते ही हैं कि आठ घंटे की नींद जो है, एट आवर्स की स्लीप जो है वो काफ़ी अच्छी स्लीप है और अच्छी हेल्थ के लिए वो बहुत ज़रूरी है। और कहीं ना कहीं अपने काम को लेकर, प्रेशर को लेकर, कभी यहाँ शूटिंग कभी वहाँ शूटिंग, उसको लेकर hina khan का जो रूटीन है वो हमेशा डिस्टर्ब ही रहता होगा, इसमें कोई शक नहीं। और हो सकता है कि इसी वजह से वो अपने डॉक्टर से ना कंसल्ट कर पाई हों और उनकी बीमारी जो है धीरे-धीरे डेवलप हो गई। और शायद hina khan ने भी कहीं ना कहीं ये तो नहीं सोचा होगा कि उन्हें ब्रेस्ट कैंसर जैसी भयंकर बीमारी हो जाएगी। हालांकि दोस्तों, कुछ ना कुछ लक्षण तो hina khan को ब्रेस्ट कैंसर से रिलेटेड रहे होंगे, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर के बारे में ये कहा जाता है कि ब्रेस्ट कैंसर होने से पहले कुछ लक्षण ज़रूर होते हैं महिलाओं में, जैसे कि उनकी ब्रेस्ट में दर्द होना, अचानक से सीवियर पेन हो जाना, उनके निपल से ब्लीडिंग होना या फिर उनके बगल में गांठ जैसी बन जाना, सिस्ट जैसी उन्हें महसूस होना, इस तरीके के सिम्टम्स ज़रूर होते हैं। डॉक्टर्स ये बताते हैं कि जब ब्रेस्ट कैंसर किसी महिला को होता है या होने वाला होता है तो ये कुछ इनिशियल लक्षण होते हैं, इनिशियल पहचान होती हैं जो कि ब्रेस्ट कैंसर की पहचान करते हैं। कहीं ना कहीं hina khan को भी इनमें से कुछ ना कुछ लक्षण लक्षण तो ज़रूर रहे होंगे, लेकिन hina khan क्योंकि वर्कहॉलिक हो गई हैं काफ़ी टाइम से, तो हो सकता है उन्होंने अपने इन सिम्टम्स को इग्नोर किया हो और वो अपने काम पर ध्यान देती रही हों और इसी काम पर ध्यान देने की वजह से और एक दिन अचानक जब उनकी तबीयत बिगड़ गई हो तो उन्होंने जब मेडिकल चेकअप कराया हो तो उस जांच में, मेडिकल रिपोर्ट में ये सामने आया हो कि उन्हें ब्रेस्ट कैंसर हो गया है स्टेज थ्री का। स्टेज थ्री के बारे में ये कहा जाता है कि इसमें जो कैंसर है वो ब्रेस्ट में काफ़ी हद तक फैल जाता है और इस स्टेज में आकर सर्जरी ही एकमात्र ऑप्शन रह जाता है। जी हाँ दोस्तों, मेडिकल साइंस में जब स्टेज थ्री का ब्रेस्ट कैंसर हो जाता है तो यही बात कही जाती है कि सर्जरी ही एकमात्र ऑप्शन रह जाता है और सर्जरी से ही इसे क्योर किया जा सकता है। मेडिकेशन में इसका फिर कोई इलाज नहीं है। साथ ही साथ कीमोथेरेपी भी इसमें काफ़ी हेल्पफुल है। डॉक्टर्स बताते हैं कि जब ब्रेस्ट कैंसर किसी को स्टेज थ्री का हो जाता है तो उसके बाद कीमोथेरेपी भी सेशन दिए जाते हैं कई बार पेशेंट्स को, ताकि जो कैंसर है वो जो जो उसका ट्यूमर है, कैंसर का ट्यूमर है वो छोटा हो सके, उसका आकार छोटा हो सके और फिर ऑपरेशन करने में, उसे ऑपरेट करने में आसानी हो। तो कीमोथेरेपी और सर्जरी इस स्टेज में दो बड़े मेडिकल प्रोसीजर्स हैं जिस जिससे पेशेंट को गुजरना पड़ता है। ये मानकर चलिए कि hina khan को भी इन प्रोसीजर से ज़रूर गुजरना पड़ेगा क्योंकि सर्जरी एकमात्र ऑप्शन है। लेकिन जहां तक बात है hina khan को ब्रेस्ट कैंसर होने की, तो फैंस को ये लग रहा है कि hina khan ने अपने काम को लेकर कहीं ना कहीं खुद को इग्नोर किया हो और उनकी ये इग्नोरेंस आज उन पर इतनी भारी पड़ गई कि वो इस जानलेवा बीमारी की चपेट में आ गई। हालांकि दोस्तों, फैंस ये ऐसे भी हैं सोशल मीडिया पर जो ये जानने के बाद अब सिर्फ और सिर्फ हिना के लिए दुआएं कर रहे हैं, हिना के लिए अच्छी सेहत की दुआएं कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएं। साथ ही दोस्तों, हम भी हिना की अच्छी सेहत के लिए भगवान से प्रार्थना करेंगे कि hina khan जल्द से जल्द ठीक हो जाएं और आपके बीच यूं ही आपको एंटरटेन करते रहें, क्योंकि hina khan जो है काफ़ी काबिलियत से इतनी आगे आई हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत यूं तो ये रिश्ता क्या कहलाता है से की थी, अक्षरा के किरदार से की थी, लेकिन आज वो बॉलीवुड में एक जाना माना पॉपुलर नाम बन चुकी हैं, वेब सीरीज़ में काम कर चुकी हैं, काफ़ी अच्छा अच्छा उन्होंने काम किया है और अपने काम की वजह से ही आज उन्होंने एक बड़ी पहचान बनाई है। तो ऐसे में हम चाहेंगे कि हिना के साथ जो भी हो अच्छा हो और हमें यकीन है कि hina khan इस जंग में बिल्कुल वॉरियर की तरह उभर कर आएंगी और इस जंग को जीतेंगी ज़रूर। आप भी hina khan के लिए दोस्तों दुआएं कीजिए और hina khan बिल्कुल ठीक हो जाएं जल्द से जल्द। आप भी कमेंट सेक्शन में उनके लिए दुआएं कर सकते हैं। आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए हिना के बारे में। साथ ही दोस्तों, यहाँ पर मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगी कि ब्रेस्ट कैंसर को कभी भी जो महिलाएं मेरे वीडियो को देख रही हैं वो इस बात को ज़रूर गौर करें कि ब्रेस्ट कैंसर को कभी भी हल्के में ना लें, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर एक बहुत ही जानलेवा बीमारी है। महिलाओं में इसके रेट पिछले काफ़ी सालों से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। इसका सबसे मेन रीज़न बताया जा रहा है कि हेल्दी डाइट फॉलो ना करना और खाने में जो फैट यानी वसा युक्त जो है खाना खाना, तो अगर आप ऐसा करती हैं तो इस पर थोड़ा कंट्रोल कीजिए। साथ ही ये भी बताया जाता है कि आजकल जो लेडीज़ और महिलाएं हैं देर से मां बन रही हैं, वो भी इसके लिए इसका एक बड़ा कारण हो सकता है। तो इन सब रीज़न पर आप ध्यान दीजिए और अगर आपको भी ब्रेस्ट कैंसर में कोई भी लक्षण नज़र आता है ब्रेस्ट कैंसर से रिलेटेड, जैसे आपके ब्रेस्ट में दर्द होना या ऐंठन होना या गांठ जैसा महसूस होना या दर्द होना या फिर निप्पल से ब्लीडिंग जैसी कोई बात होती है, तो घबराएं बिल्कुल नहीं, सीधे अपने डॉक्टर के पास जाएं और कंसल्टेंसी लें और उनसे पूरी जांच पड़ताल कराएं, अपनी मेडिकल जांच कराएं और उसके बाद ही आप शांत बैठें, क्योंकि अपनी बीमारी को हम महिलाएं जो हैं हमेशा इग्नोर कर देती हैं अपने परिवार में, अपने काम के प्रेशर में, लेकिन हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि हमारी जो सेहत है वो हमारे लिए सबसे पहला धन है और इसका ध्यान आप ज़रूर रखिए। मेरी आपसे यही अपील है और मैं चाहती हूँ कि आप भी मेरे वीडियो को आगे इसी तरह शेयर करें जिसमें लोग ये जान सकें कि ब्रेस्ट कैंसर से किस तरीके से बचा जा सकता है। तो भाई दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।